हेलो एव्रीवन वेलकम टू तरुनायस अकाडमी दिसाइट सौम्या स्वागत करते हैं आप सभी का तरुनायस अकाडमी में और यहां पर आप देख सकते हैं फ्री मेंटॉशिप सेशन जी हां अगर आपको यूपी एस्ट की तैयारी करनी है और चाहते हैं कि फोर्स क्या चीजें नहीं पढ़नी है एक्जाक्ली तो इसके लिए आपको जो है में टॉशिप सेशन लेना होगा यानि मैं ऐसा में टॉर आपको गाइट करूंगी यहां पर अप मेरे क्रेंशल्स देख सकते हैं और में टॉशिप सेशन को कंड़क करने के लिए किस तरीके से आपको दिया होगा गूगल फर्म उस गूगल फर्म को आप फिल करेंगे और मेरी टीम आपको कांटाक्ट करेगी और इसी के साथ एक में टॉशिप सेशन आपका लिया जाएगा अब यह में टॉशिप सेशन बिल्कुल फ्री है बर ध्यान रखिए कि जादा लंबे समय तक यहां पर मैं आपको ओवरॉल आपको बताऊंगी कि किस तरीके से आप यूपी एसी के साथ साथ एससी की प्रिपरेशन भी कर सकते हैं कितना स्लेबस ओवरलाप करता है कितना स्लेबस अलग है ओवरॉल इन शॉर्ट सारी इंफोमेशन में आपको रिवील करूँगी सबसे 1 एख सु नो बात करें तो देखे सिंवे नो अगल्म से और स्टेज दो पेपर हुंते हैं पहला जीएस्ट पर 한 Cal 10 दूसरा होता है C-Sat, then Mails की बात अभी हम थोड़ी दिर बात करेंगे, okay, but यहाँ पर अब SSC की अगर बात करें तो आपके MCQ यानि की MCQ फॉर्माट में कोशन्स पूछे जाते हैं, यहाँ पर अगर बात करें तो स्टेज 1, जो की पिलम स्टेज है, तो यहाँ पर भी आपके MCQ बेस्ट कोशन्स पूछे जाते हैं, नेगेटिव मार्किंग इसमें भी होती है, नेगेटिव मार्किंग उसमें भी होती है, तो टोटल माक्सिमम जो यहाँ पर अवरल मार्क्स अलॉट की जाते हैं, वो दोसों में से आपको कीए जाते हैं, ठीक है, तो अवरल अगर बात करें यहाँ पर तो टायर 1 का पेपर में कौन-कौन से सबजेक्स आपके अपके इंक्लूड होते हैं, कितने कोशन आते हैं, कितने नंबर के आते हैं, ओबर अल इन डीटेल साइटी जे एक्स्प्लेइन करूंगी। बात करें अगर जन्रल इंटेलिजेंस या रीजनिंग की तो देख सकते हैं टोटल नंबर अफ कोशन जो आते हैं पच्छिस आते हैं और टोटल मार्क्स यानी तीन एरियास हैं, पहरा English है, दूसरा Maths और तीसरा Reasoning है, तो यहां भी Reasoning है, तो अगर प्र उनला के आप Reasoning की तयारी करते हैं, तो साथ में आपका UPSC भी प्रिपेर होता है, साथ में आपका SSC भी प्रिपेर होता है, क्यूंकि 25 कोशन एक छोटा मॉंट नहीं है, वहीं जो portion है आपका overlap करता है then general awareness, अब GK अगर कोई UPSC का बच्चा है भाई UPSC में history, geography, polity सभी चीज़े आप पढ़ते हैं, current affairsing, detail पढ़ते हैं तो ये 25 question आपके लिए बिल्कुल हलुआ हो जाएंगे यानि GK की तो कोई tension SSC में होगी ही नहीं आपको तो ये 50 number जो है ये तो आपके पास as a safe guidance आपके पास score रहेगा ही यानि GK में general awareness में कहीं से भी कहीं तक कोई दिक्कत आपको नहीं होने वाली, then quantitative aptitude, अब quantitative aptitude की अगर बात करें तो UPSC में जैसे मैंने कहा CSAT में maths quantitative aptitude है, तो SSC में भी आपको quantitative aptitude है बट जो level है आपके, दोनों का थोड़ा थोड़ा अलग level है, तो यहां पर मैं बोलूँगी, ये एक area है जो आपको थोड़ा सा अलग-अलग preparation करना पड़ सकता है, ठीक है, so 25 questions यहां पर quantitative aptitude के आते हैं, 50 number, यानि overall जो tier 1 है, वो 200 number का होता है, okay, then fourth is English comprehension, अब English comprehension UPSC में भी है, CSAT पेपर में, और English comprehension SSC में भी है, 25 questions overall 50 marks और ये 50-50 को जब आप add करेंगे तो count up हो जाएगा आपका 200 marks का, overall questions जब आप देखेंगे, तो 100 questions, ठीक है, 100 questions, 200 marks, overall जब आप देखेंगे, तो यहां पर आपका, जो, आप देखेंगे कितना percent overall match होता है, तो मैं बोलूंगी, 70% तक slabors जो है, आपका match होता है, UPSC और SSC का, ठीक है, but quantitative aptitude जो है, वो आपको थोड़ा-थोड़ा अलग prepare करना पड़ सकता है अदोवाई, GK वाला portion, English वाला portion, reasoning वाला portion जो है, यहां पे यहां पे, यह एक match maker हो सकता है, ठीक है, तलिए, अब यहां पे further बात करते हैं, so आद्वा नंबर यहां पे penalty आपको मिलता है, अब देखिए, जो negative marking है, वो दोनो ही papers में होती है, so, attempting किस तरीके से paper को attempt करना है, चाहिए, SSE हो, चाहिए, UPSC हो, आपको दोनों papers को बिल्कुल aware होना है, दोनों papers में ही आपको बिल्कुल aware होना है, ठीक है, चलिए, अब अगर बात करें, यहां पे tire 2 के बारे में, tire 2 के बारे में अगर बात की जाए, तो यहां पे paper 1 जो है, वो compulsory होता है, सभी post के लिए वही बात करें, paper 2 की, तो जूनिय statistical officer और statistical investigator के लिए यह paper होता है, और paper 3 होता है, assistant audit officer या फिर assistant account office, या अगर आप इनके लिप तयारी कर रहे हैं, तभी आप इन दो papers को देंगे, अधर आप अगर general है, तो आपके लिए एक paper होगा, which is compulsory for all ये paper आपका धाई घंटे का paper होता है खुल मिला के, ठीक है, और यहाँ पे, मैं paper 1, जो आपका main paper है, जो compulsory paper है उसका overall आपके लिए pattern ले के आई, अब maths ability module 1 में आता है, देखिए maths मैंने कहा, आपको थोड़ा सा ये एक changing mode हो सकता है, क्योंकि UPSC की maths थोड़ा सा आप कह सकते हैं कि analogical है, अलग है SSC वाली maths हालग की overlapping है बढ़ तयारी थोड़ी सी यहाँ पे आपकी variation आ सकता है, ठीक है so यहाँ पे 30 questions आएंगे 90 marks के, और weightage है कुल मिला के 23% then reasoning reasoning बिल्कुल आपका same है यहाँ पे आप एक advantage ले सकते है overall एक advantage आपको हो सकता है ठीक है, so यहाँ पे 30 questions है, 90 marks है, 23% का overall weightage है, इन दोनों के लिए ही आपको एक घंटा दिया जाएगा which is more than sufficient to solve the paper then बात करें section 2 की English and general awareness अब यहाँ पे UPSC के एक बहुत बड़ा रोल है general awareness के जो 25 questions है यह आपकी pocket में है, क्यूंकि आप जो है UPSC में वो साही चीजे पढ़ेंगे चाहे वो history हो, quality हो और बहुत डीटेल में पढ़ेंगे, so कुल मिला कि इस area में आपको टेंशन एने की ज़रूरत है नहीं then English comprehension भी आप डीटेल में पढ़ेंगे CSAT में English, आपको पता English comprehension आती है जिसका जो level होता है वो SAC level से उपर होता है so अगर आप उसकी तैयारी कर रहे हैं, तो इसका automatic तैयारी हो जाएगी, ठीक है so बात यह है कि 45 questions आपके आएंगे marks, यानि कि 135 marks होगा 35% का overall weightage होगा then section 3 की अगर बात करें अब section 3 जो है qualifying in nature है आपको सर्फ qualify करना है that's it, जैसे computer knowledge test है 20 questions आएंगे, 60 number के 15 minute आपको दिये जाएंगे सर्फ qualify करना है, इसके लिए थोड़ा सापको अलग से पढ़ना पर सकता है बढ़ इतना मुश्किल नहीं होगा क्योंकि qualifying in nature है, main paper नहीं है then बात करें, data entry speed test की तो ये भी आपको qualifying है यानि कुल मिलाके, मैं जो आपने पूरा बताया, यहाँ पर based on SSC और UPSC अब वहीं अगर हम बात करें, देखिए अगर हम बात करें आपसे तो ये SSC का ये हमने कर लिया है वहीं अगर हम बात करें आपसे UPSC की यहाँ पर देख सकते हैं paper 1 जो होता है, आपका वो कौन सा paper होता है, आपका main paper होता है जिसमें की आपकी cut off जो है, आपको cross करनी पड़ती है अब इसमें आपका quality, history, economy environment, सारे subjects overall आपके यहाँ पर cover किये जाते हैं 100 questions आते हैं, 200 number के आते हैं दो गंटे का आपको समय मिलता है paper 2 CSAT होता है ये भी आपका NCQ based होता है 80 questions आते हैं, CSAT में तीन areas cover किये जाते हैं, reasoning, maths और English जो की SSC से भी overlap करते हैं तो कुल मेरा के अगर यहाँ पर बात करें सो मैं बोलूंगी कि SSC और UPSC की तयारी एक साथ की जा सती है बट आपकी जो approach होनी चाहिए वो बहुत straight होनी चाहिए clarity बहुत clear होनी चाहिए आपको पता होना चाहिए क्या मेरा weakness है क्या मेरा strength है, किस समय में क्या मुझे करना है, किस समय में लाती रहूंगी, सिर्फ और सिफ आईएस तरुन चैनल पे इसलिए चैनल को जल से जल सब्सक्राइब कर लीजिए, अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो, and wait for my next video Thank you so much, have a nice day, bye-bye and take care everyone